वेलकम तो दे अन्रोइड गाइड चानल एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको Amazfit Pop 2 यह स्मार्ट वाच है जो Amazfit की तरफ से इंडिया में लाँच किया गया है और इसका प्राइस रखा गया है 3999 रूपीज इस स्मार्ट वाच को मैं कॉंपेर करने वाला हूँ Realme Watch 3 Pro के साथ कुछ सब्सक्राइबर जो मुझे यह सजेस्ट कर रहे थे इस वीडियो को बनाने के लिए इस चलिए वीडियो में आगे बरते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि इन दोनों स्मार्ट वाच्च में क्या क्या similarities and differences हैं और price में क्या gap देखने को मिलेगा वो सब मैं आपको आज इस वीडियो में in detail बताने वाला हूँ बट उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल ऐकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तब आप तक notification पहुंच सके तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले बात करते हैं Amazfit Pop 2 से तो इसमें आपको अलमीनियम जो हो आपको बाडी मिलता है और रिल्मी वाच 3 प्रो में जो हो यह मेंसन नहीं है इसमें भी आपको मेटल बाडी ही मिलेगा क्योंकि इसका प्राइस जो है वह काफी ज्यादा है Amazfit Pop 2 में आपको 1.78 इंच का AMOLED डिस्प्लें मिलता या , वाच 3 प्रो में 10 लिल्ता है स्क्राइब आपको स्लीब ट्रैकिंग मिल जाता है स्ट्रेशा की नैसा मीटिरी ब्लूटूップ echo प्लूटुथरोफ इन और आ मैचो equierung वंड पंतर सकते हैं इसमाटपवर वाक-टि मलता है और यहांवाटश स्क्राइब में आपको Bluetooth 5.3 मिलता है Amazfit Pop 2 में आपको 270 mAh का बैटरी मिलता है वहीं आपको Realme Watch 3 Pro में 345 mAh का बैटरी मिलता है दुनों ही आपको 10 डेस का बैटरी लाइफ मिल जाएगा और स्मार्ट नोटिफिकेशन आपको दुनों ही smart watches में देखने को मिलेंगे Amazfit Pop 2 में आपको music and camera control मिल जाता है और Realme Watch 3 Pro में भी आपको मिलता है और दुनों ही से आप जो हो वेदर को जो अपडेट को देख सकते हैं वेदर अपडेट आपको मिल जाएगा Amazfit Pop 2 में आपको voice assistant मिलता है जो Realme Watch 3 Pro में mention नहीं है वहीं आपको दुनों ही मैं आपको IP68 का water resistant मिलता है Amazfit Pop 2 में आपको zip OS मिलता है और Realme Watch 3 Pro में आपको Realme UI मिलता है यहाँ आपको Amazfit Pop 2 में आपको black and pink color मिल जाता है और Realme Watch 3 Pro में आपको black and gray color मिलता है यहाँ पर Amazfit Pop 2 में आपको 3,999 रुपीज जो हो प्राइस दिया गया है Realme Watch 3 Pro में आपको 4,999 रुपीज प्राइस जो हो इसका रखा गया है Amazfit Pop 2 में आपको inbuilt GPS नहीं मिलता है वहीं आपको Realme Watch 3 Pro में आपको inbuilt GPS का support मिल जाता है यहाँ पर इन दोनों smartwatch को compare करने के बाद आप देख सकते हैं दोनों का display size same है दोनों में आपको आपको अमरेट display मिल जाता है और यहाँ पर आपको watch faces व गेर सबकुछ जो हो काफी similarities देखने को मिलते हैं इन दोनों smartwatch में और Realme Watch 3 Pro में आपको GPS का support मिलता है inbuilt GPS का chip दिया गया है इस smartwatch में जो Amazfit Pop 2 में नहीं दिया गया है और यहाँ पर आपको जो हो 1000 रुपीस का price difference दोनों में मिलता है और यहाँ पर आपको Amazfit Pop 2 में 100 sports mode मिलते हैं तो लगभग देखा जाए तो काफी ज़्यादा features दोनों में mail खाते हैं दोनों में आपको similar मिलते हैं जैसे एक आपको feature नहीं मिलता है वो है voice assistant का Amazfit Pop 2 में आपको voice assistant मिलता है जो Realme Watch 3 Pro में नहीं दिया गया है तो दोनों को अगर देखा जा तो 1,000 रुपीज का price जो gap मिलता है इन दोनों में Amazfit Pop 2 जो है वो cheaper है in compared to Realme Watch 3 Pro तो यहाँ पे अगर आपके पास 1,000 रुपीज जो है प्राइस का budget कम है तो यहाँ आप Amazfit Pop 2 के साथ जा सकते हैं क्योंकि इसमें आपको जो दो तीन चीज जो आपको कम देखने को मिलेगा जैसे कि एक जो है आपको जीपीस नहीं देखने को मिलेगा और 10 sports mode ज्यादा मिलते हैं Amazfit Pop 2 से तो वह आपको यहाँ देखने को मिल सकता है बहुत ज्यादे ड्रास्टिक जो और चेंज नहीं मिले है कि आपको बहुत ही खड़ाब जो है एक स्मार्ट वाच Amazfit जो प्रोवाइड कर रही है वैसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा तो यहाँ पर आपका budget अगर कम है तो आप Amazfit के साथ जा सकते हैं नहीं तो आ कर दो कर दो